नमस्कार दोस्तों, मैं पुनीत, इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम लोग Androecium पर चर्चा करेंगे। Androecium Stamens का कलेक्टिव रूप होता है, यानी Stamens को कलेक्टिवली हम Androecium कहते हैं। इस शब्द का प्रयोग सबसे पहले ग्रीव ने किया था। Stamens दो चीज़ों से मिलकर बना होता है, पहला एंथर और दूसरा फिलामेंट। एंथर Stamens का ऐसा पार्ट होता है जिसमें pollen grains बनते हैं। यह दो लोब्स या एक लोब वाले हो सकते हैं, जैसे फिगर में आप देखिए, एक लोब ये है और दूसरा लोब ये है। इन दोनों लोब को कनेक्टिव जोड़ता है, यानी दोनों लोब को जो जोड़ता है उसे हम कनेक्टिव कहते हैं। ये पूरा स्ट्रक्चर एक फिलामेंटस स्ट्रक्चर पर व्यवस्थित होता है जिसको हम फिलामेंट कहते हैं। अगर एंथर को लोब के हिसाब से क्लासिफाइड किया जाए तो यह मेनली दो तरह के होते हैं, पहला डायथिकस और दूसरा मोनोथिकस। डायथिकस ऐसे एंथर होते हैं जिसमें दो लोब पाया जाता है, जैसे ये, जैसा भी आपने फिगर में देखा था, ये फिलामेंट हो गया और ये ऊपर वाला दो लोब हो गया, ठीक है। जबकि मोनोथिकस में सिर्फ सिंगल लोब पाया जाता है, एक लोब पाया जाता है और वो फिलामेंट पर व्यवस्थित होता है। इसके अलावा जो डाइथिकस एंथर होते हैं उसमें चार चैम्बर होता है, इसलिए इसे टेट्रास्पोरेंजिएट एंथर या Stamens भी कहते हैं। जबकि मोनोथिकस में सिर्फ दो चैम्बर होता है, इसलिए इसे बाइस्पोरेंजिएट कहते हैं। फिगर में देखिए, जब एंथर का ट्रांसफर सेक्शन काटा जाएगा तो इसमें आपको चार चैम्बर दिखाई देंगे, एक चैम्बर, दो चैम्बर, तीन चैम्बर, चार चैम्बर। इन चारों चैम्बर को हम pollen grain चैम्बर बोलते हैं। इसके अंदर ही pollen grain का फॉर्मेशन होता है, जबकि मोनोस्पोरेंजिएट में सिर्फ दो चैम्बर होते हैं, इसलिए इसको बाइस्पोरेंजिएट भी कहा जाता है, जैसे मैंने आपको पहले बताया था। डाइथिकस ज़्यादातर प्लांट्स में पाया जाता है, जबकि मोनोथिकस का एग्जाम्पल मालवेसी है, जी हाँ, जिसका चाइना रोज़ एग्जाम्पल है।
देखिए, कनेक्टिव जो होता है ये दोनों चैम्बर को जोड़ने का काम करता है। इसके कुछ बहुत ही इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल भी आपको देखने को प्लांट में मिलेंगे। जैसे साल्विया का प्लांट होता है। साल्विया में जो एंथर लोब होता है एक दूसरे से काफ़ी दूर हो जाते हैं, क्योंकि उसमें कनेक्टिव काफ़ी लंबा होता है। देखिए, एक लोब ये है और एक लोब ये है, बीच में लंबा सा कनेक्टिव है, जिससे दोनों लोब काफ़ी दूर दूर हो गए हैं। अब ये स्ट्रक्चर प्लांट को पॉलिनेशन करने में हेल्प करता है। कैसे? जब कोई इंसेक्ट यहाँ से इस जगह पर अंदर की तरफ जाएगा इस नेक्टर को खाने के लिए, तो यह इस लोब पर धक्का लगाएगा, यानी इसे पुश करेगा, जिससे यह वाला सिरा नीचे की तरफ आ जाएगा और जो भी इंसेक्ट होगा उसके पंख में pollen grain लग जाएंगे। सेम फिनोमेनन जब ये इंसेक्ट उड़कर दूसरे फीमेल प्लांट पे जाता है तो सेम मैकेनिज्म वहाँ पर भी होता है। इस मैकेनिज्म को हम लीवर मैकेनिज्म कहते हैं। इसका एग्जाम्पल साल्विया है। एक चीज़ ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पर जो दोनों लोब होते हैं, एक लोब इसमें स्टेराइल होता है, इसलिए इसको स्टेराइल लोब भी कहते हैं। यानी ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है कि लीवर मैकेनिज्म किस में पाया जाता है। एग्जाम्पल है, ठीक है। अब अगर हम फिलामेंट के आधार पर देखें तो एंथर या Stamens को हम तीन भागों में या तीन रूपों में क्लासिफाइड कर सकते हैं। पहला मोनोएडेल्फस, दूसरा डाइडेल्फस और तीसरा पॉलीएडेल्फस। यानी ये एडेल्फस कंडीशन क्या होती है पहले ये समझ जाइए। एडेल्फस, एडेल्फस कंडीशन का मतलब ये होता है कि जब एंथर फ्री हो और फिलामेंट फ्यूज हो, मतलब किसी भी फ्लावर में जब ढेर सारे Stamens पाए जाते हैं और सारे Stamens के फिलामेंट एक साथ फ्यूज हो और एंथर फ्री हो, तो ऐसे कंडीशन को हम एडेल्फस कंडीशन कहते हैं। जैसे आप यहाँ पे देखिए, ये मोनोएडेल्फस है। मोनोएडेल्फस का मतलब हुआ कि सारे फिलामेंट एक ग्रुप में फ्यूज हो गए हैं। ये सारे फिलामेंट एक ग्रुप में फ्यूज हो गए हैं, जबकि एंथर फ्री है। ये एंथर आपका फ्री है, ठीक है। तो ऐसी कंडीशन को हम मोनोएडेल्फस कंडीशन कहते हैं। Example China rose, family Malvaceae. मैंने आपको पहले ही बताया था मालवेसी के का ही भिंडी है, मालवेसी का ही कॉटन है, ठीक है। अब देखिए डाइडेल्फस कंडीशन। डाइडेल्फस कंडीशन में क्या होता है कि Stamens दो ग्रुप में पाया जाता है। डाई मतलब दो, एडेल्फस मतलब दो समूह में पाया जाता है। अब जैसे मैं आपको एक एग्जाम्पल यहाँ पे पी का बता रहा हूँ। यहाँ पर नौ जो Stamens हैं एक साथ फ्यूज कर गए हैं। ये देखिए सारे नौ Stamens एक साथ फ्यूज कर गए हैं, लेकिन उनके एंथर फ्री हैं और एक Stamens अकेले है, यानी नाइन प्लस वन का पोजीशन बन रहा है जैसे पी में, ठीक है। अब इसके बाद आते हैं पॉलीडेल्फस कंडीशन में। पॉलीडेल्फस कंडीशन का मतलब होता है कि Stamens कई समूह में पाए जाते हैं, कई ग्रुप में पाए जाते हैं, ठीक है। जैसे रूटेसी, ये कंडीशन पॉलीडेल्फस कंडीशन कहलाती है। अब आ जाइए सेंजेनेसियस कंडीशन में। सेंजेनेसियस कंडीशन ठीक उसका उल्टा होता है। वहाँ पे आपने देखा था कि फिलामेंट फ्यूज था और एंथर फ्री था, लेकिन यहाँ पे क्या है, एंथर फ्यूज है और फिलामेंट फ्री है। एग्जाम्पल एस्टेरेसी, बहुत इंपॉर्टेंट है। Asteraceae is the largest family of the world. Tagetes erecta यानी मेरीगोल्ड, हेलियंथस एनस यानी सनफ्लावर, कार्थेमस टिंक्टोरियस यानी सेफ फ्लावर जिससे प्यूफा निकाला जाता है, पॉली अनसेचुरेटेड फैटी एसिड, ये सब एस्टेरेसी के हैं। तो सेंजेनेसियस का मतलब समझ गए, जब एंथर फ्यूज हो और फिलामेंट फ्री हो तो ऐसे कंडीशन को हम सेंजेनेसियस कहते हैं। अब आ जाइए सेनेंड्रस पे। सेनेंड्रस कंडीशन का मतलब होता है कि जब एंथर और फिलामेंट दोनों फ्यूज हों तो ऐसे कंडीशन को हम सेनेंड्रस कंडीशन कहते हैं। जैसे कुकुरबिटेसी। कुकुरबिटेसी को वेजिटेबल फैमिली भी कहते हैं। इसका खीरा, ककड़ी, करेला, लौकी सब इसी का है।
अब आ जाइए कोनिवेंट। कोनिवेंट में क्या होता है कि एंथर जो है एक दूसरे को टच करते हैं लेकिन फ्यूज़ नहीं करते हैं, ठीक है। यानी एंथर एक दूसरे के काफ़ी नज़दीक होंगे लेकिन एक दूसरे को फ्यूज़ नहीं करेंगे, जैसे सोलेनेसी में। सोलेनेसी को मेडिसिनल फैमिली भी कहते हैं। इसका टमाटर, मिर्चा, बैगन, आलू सब सोलेनेसी फैमिली का एग्जाम्पल है। अब Stamens के एडेशन पे आ जाते हैं। Stamens किस तरह से फ्लावर में कैसे कैसे अटैच होता है। जैसे अगर ये पेटल से अटैच हो तो ऐसी कंडीशन को हम एपीपेटलस कंडीशन कहते हैं, ठीक है। जैसा कि आप इस फिगर में देख रहे हैं, ये पेटल है और इससे स्टेमन फिलामेंट Stamens का फ्यूज है, ठीक है। अब यहाँ पे देख लीजिए, ये पेटल है और इससे Stamens फ्यूज है, ठीक है। पाया किसमें जाता है? मासोलाको, याद कर लीजिए, मासोलाको। मासोलाको मतलब मा से मालवेसी, सो से सोलेनेसी, ले से लेमिनेसी, ठीक है, और को से कंपोजिटी यानी एस्टेरेसी, ठीक है। इसको हम इस सिंबल से दिखाते हैं, सी कनेक्टेड टू ए, ये सिंबल है। अगर फ्लोरल फार्मूला में दिखाना होता है और फ्लोरल डायग्राम में दिखाना हो तो इस तरह से दिखाते हैं, ठीक है। अब आ जाइए एपीटेपलस या एपीफेलस कंडीशन पे। एपीफेलस कंडीशन लेमिनेसी में पाया जाता है। देखिए ये लेमिनेसी और ये इसमें जो Stamens होता है वह टेफल से, जिसको आप पेरियंथ कहते हैं, उससे अटैच होता है, पेरियंथ से अटैच होता है, ठीक है। अब इसके बाद आ जाइए गैनेंड्रस कंडीशन। गैनेंड्रस कंडीशन का मतलब होता है, गैनेंड्रस कंडीशन का मतलब होता है कि gynoecium और Stamens यानी फीमेल पार्ट और मेल पार्ट दोनों एक दूसरे से अटैच होते हैं। जैसे कि आप इस फिगर में देखिए, यहाँ पे ये गाइनीसिया जो कि फीमेल पार्ट है और उससे पॉलिनिया चिपका हुआ है, ठीक है। तो ऐसी कंडीशन को हम गाइनेंड्रस कंडीशन कहते हैं, जैसा कि कैलाट्रोपिस में मिलता है, कैलाट्रोपिस प्रोसेरा, मदार, ठीक है। इसका एग्जाम्पल आर्किडेसी और स्क्लेपिडिएसी है। आर्किडेसी जो फैमिली है इसके प्लांट्स में सीड काफ़ी छोटे होते हैं। Smallest seed are found in the Orchidaceae. एक चीज़ यहाँ पर मैं आपको फिर से बता दूं कि जो एपिटेपलस कंडीशन होता है, टेफल होता है, और एपिफेलस कंडीशन ऐसे होते हैं जिसमें कि जो Stamens होता है वो पेरियंथ से अटैच होता है। एपिफेलस कंडीशन में जो Stamens होता है वो पेरियंथ से अटैच होता है। इसका एग्जाम्पल लिलिएसी है। लिलिएसी, लिलिएसी का लिली प्लांट, ठीक है, लिली। इसी का एलियम सेपा है, प्याज। इसी का आ, अनियन है, सॉरी गार्लिक है, ठीक है। और इसी का ग्लेडियोलस जिसे हम लोग रजनीगंधा कहते हैं, एपीफेलस कंडीशन उसमें भी पाई जाती है, लिलिएसी, ठीक है। तो लेमी लेमिनेसी और ले, लिलिएसी में अंतर समझिएगा। लेमिनेसी जो होता है ये तुलसी की फैमिली है, ठीक है, और लिलिएसी यह लिली फैमिली, लिली प्लांट की फैमिली है, ठीक है। कंफर्म। कोई भी क्वेश्चन अगर आपको पूछना है तो नीचे कमेंट करिए, मैं उसका तुरंत जवाब दूंगा। अब डायथिकस इंट्रोस टर्मिनोलॉजी को समझ लीजिए। डायथिकस इंट्रोस का मतलब होता है कि जब एंथर में दो लोब हो और वह लोब सेंटर की तरफ, सेंटर की तरफ अपने सिरे को किए रहूं, जैसे यहाँ पे आप फिगर में देख रहे हैं, यहाँ पे ये, ये तुरंत सेंटर है, यानी कि जो एंथर होता है जब ये बस्ट होता है, यानी pollen grain को जब रिलीज करता है तो इस तरफ रिलीज करता है, ठीक है, सेंटर की तरफ रिलीज करता है। अगर यही चीज़ इंट्रोज होती, सॉरी एक्सट्रोज होती तो इसका मुंह बाहर की तरफ ऐसे होता, ठीक है, यानी एंथर लोब जो होता वो बाहर की तरफ बस्ट होता। अब डायथिकस इंट्रोज का एग्जाम्पल सोलेनेसी, कॉम्पोजिटी और लेगुमिनेसी है। सोलेनेसी, कॉम्पोजिटी और लेगुमिनेसी, सोकोलेग, डायथिकस इंट्रोज, ठीक है। और एपीपेटलस कंडीशन मासोलाको, मालवेसी, सोलेनेसी, लेविएटी और कॉम्पोजिटी। अब Stamens के फिलामेंट के लेंथ के आधार पर भी इसे तीन तरह से डिवाइड किया जा सकता है, यानी तीन पार्ट में डिवाइड किया जा सकता है। पहला डायडाइनमस कंडीशन, दूसरा टेट्राडाइनमस कंडीशन और तीसरा हेट्रोस्टेमिनस कंडीशन। डायडाइनमस कंडीशन में क्या होता है कि दो Stamens लार्ज होते हैं और दो स्मॉल होते हैं, ठीक है। ये किसमें पाया जाता है? लेविनेसी, तुलसी वाली फैमिली में, और एकेंथेसी और बर्बेनेसी। लेविनेसी तुलसी की फैमिली हो गई, एकेंथेसी एक्रेंथस जिसका वैसिका था, ठीक है, जिस जो खांसी की दवा बनती थी, और बर्बेनेसी टीक प्लांट जिसको टेक्टोना ग्रैंडिस भी कहते हैं, ठीक है, सागौन। अब उसके बाद आते हैं टेट्राडाइनमस कंडीशन में। टेट्राडाइनमस कंडीशन में चार स्टेमन छोटे होते हैं और दो बड़े होते हैं, जैसा कि मटर के फूल में देखने को मिलता है। तो टेट्राडाइनमस से याद कर लीजिए, चार टोटल छः Stamens होते हैं, चार छोटे और दो बड़े। जबकि डाइडाइनमस कंडीशन में टोटल चार होते हैं, दो बड़े और दो छोटे। अब हेट्रोस्टेमिनस में आ जाइए। हेट्रोस्टेमिनस में सारे Stamens की लंबाई अलग अलग होती है, ठीक है। ऐसे कंडीशन को हम हेट्रोस्टेमिनस कहते हैं। इसका एग्जाम्पल कॉन्वॉल्वुलेसी है। कॉन्वॉल्वुलेसी का मैंने आपको एग्जाम्पल बताया बताया था, आइपोमिया, कस्कुटा, ठीक है, डोडर प्लांट जिसे कहते हैं, जो कि स्टेम पैरासाइट होता है, ठीक। अब एंथर के अटैचमेंट पे आ जाइए। जो एंथर जो होता है कई तरह से अटैच हो सकता है, जैसे एडनेट, यानी कि इसका पूरा का पूरा जो फिलामेंट होता है ऊपर तक जाता है और दोनों तरफ एंथर लोब लगे होते हैं। इसका एग्जाम्पल क्या है? माइकेलिया, चंपा का, मैग्नोलिएसी फैमिली का है, ठीक है। इसके बाद आइए बेसिफिक्स। बेसिफिक्स क्या होता है? बेसिफिक्स में जो एंथर होता है, एंथर के बेस से फिलामेंट लगे होते हैं, ठीक है, एग्जाम्पल सोलेनेसी। इसके बाद डॉर्सीफिक्स होता है, यानी डॉर्सल सरफेस से फिलामेंट लगा होता है तो उसको हम डॉर्सीफिक्स कहते हैं, जैसे पैसीफ्लोरेसी। पैसीफ्लोरेसी का जो प्लांट होता है, एक बहुत इंपॉर्टेंट प्लांट है पैसीफ्लोरा, इसको कौरो और पांडो प्लांट भी कहते हैं, क्योंकि इसमें सौ Stamens होते हैं और पांच स्टिग्मा होते हैं। तो सौ कौरो को रिप्रेजेंट करता है, पांच पांडो को रिप्रेजेंट करता है। पैसीफ्लोरा इसीलिए इसको कहा जाता है, ठीक है। अब कुछ में क्या होता है, एंथर हैंगिंग होते हैं, लटकते रहते हैं, हवा चलने पर ये हिलते हैं, ठीक है। ऐसे एंथर के अटैचमेंट को हम वर्सेटाइल कहते हैं, जैसे पोएसी, ग्रासेस में ऐसा होता है, ठीक। ग्रासेस में, मक्का में, गेहूं में, ठीक है, जितने भी ग्रासेस होते हैं वहाँ पे जो एंथर जो होता है वो वर्सेटाइल होता है।
अब आ जाइए कुछ स्पेशल टाइप के कंडीशन पे। कभी-कभी क्या होता है कि पूरा Stamens जो होता है एक आधार से स्टॉक पर लगा होता है, ठीक है। तो उस स्टॉक को, उस आधार को, उस स्ट्रक्चर को हम एंड्रोफोर बोलते हैं। देखिए ऊपर ये सारा Stamens लगा हुआ है, एक आधार है उसके ऊपर सारा Stamens लगा होता है, ठीक है। तो उस आधार को हम क्या बोलते हैं, एंड्रोफोर कंडीशन, एंड्रोफोर बोलते हैं, ठीक है। इसका एग्जाम्पल क्या है, क्लियोम गाइनेंड्रा। देखिए कभी-कभी क्या होता है कि, आम, जैसे Stamens लगा होता है, इसी, इसी तरह से gynoecium भी आधार पर पाया जाता है, ठीक। तो उस कंडीशन को हम बोलते हैं, गाइनेंड्रोफोर, ठीक, जैसा कि कापारिस में पाया जाता है, कापारिडेसी फैमिली का है, ठीक है। कभी-कभी दोनों लगा रहता है, तो ऐसे कंडीशन को हम बोलते हैं गाइनेंड्रोप्सिस, ठीक, जिसमें एंड्रोगाइनोफोर पाया जाता है, यानी androecium और gynoecium दोनों स्टॉक पे होते हैं, दोनों एक किसी एक स्ट्रक्चर होता है जिसके ऊपर दोनों लगे होते हैं। जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं, एकदम क्लियरली आपको दिखाई दे रहा है ये एंड्रोफोर है, तो एंड्रोफोर में सिर्फ Stamens यहाँ लगा हुआ है, ठीक है, लेकिन एंड्रोगाइनोफोर में यहाँ पे gynoecium भी होता है और Stamens भी, दोनों लगे होते हैं, ठीक। तो ऐसी कंडीशन को हम एंड्रोगाइनोफोर कंडीशन कहते हैं। तो एंड्रोफोर का एग्जाम्पल क्लियोम हो गया, गाइनोफोर का एग्जाम्पल कापारिस हो गया, ठीक है, एंड्रोगाइनोफोर का भी एग्जाम्पल कापारिस ही होता है, ठीक है। अब आ जाइए डिप्लोस्टेमिनस कंडीशन में। देखिए डिप्लोस्टेमिनस कंडीशन जो होती है इसमें क्या होता है कि जितने भी फ्लोरल पार्ट होते हैं, चाहे वो कैलेक्स हो चाहे वो करोला हो, वो सभी एक दूसरे के अल्टरनेट करते हैं। जैसे ये कैलेक्स है, ठीक है, कैलेक्स को अल्टरनेट कौन कर रहा है, करोला, ठीक। देखिए ये कैलेक्स है तो कैलेक्स को अल्टरनेट कौन कर रहा है, करोला कर रहा है। फिर करोला को अल्टरनेट कौन कर रहा है, एंथर कर रहा है, ठीक है, Stamens कर रहा है। तो देखिए सब अल्टरनेट कर रहे हैं, समझ में आ रही कि नहीं बात। देखिए पहले ये कैलेक्स हो गया, फिर इसको अल्टरनेट कर रहा है करोला, फिर इसको अल्टरनेट कर रहा है androecium. तो ऐसी कंडीशन को हम कहते हैं डिप्लोस्टेमिनस कंडीशन, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट कंडीशन है, डिप्लोस्टेमिनस कंडीशन कहते हैं। किसमें पाया जाता है, सीजल फिनेसी में पाया जाता है, ठीक है। कभी कभी ये क्या होता है, अल्टरनेट नहीं करता है, अल्टरनेट नहीं करेगा तो उसको हम क्या बोलेंगे, ऑफ डिप्लोस्टेमिनस कंडीशन, ठीक है। जब एंथर जो होता है या जो सेपल होता है, या आप सीधे सीधे समझिए कि पेटल के अपोजिट जब एंथर पाया जाता है तो उसको हम ऑफ डिप्लोस्टेमिनस कहते हैं। जैसे मान लीजिए ये आपका पेटल है, ये ये, ठीक है, तो यहाँ पे इस तरह से ये पाया जाता है, तो इसको हम ऑफ डिप्लोस्टेमिनस कंडीशन न करके डिप्लोस्टेमिनस कंडीशन कहते हैं। लेकिन जब यही चीज़ जैसे ये आपका पेटल है, अब यहाँ पे अल्टरनेट नो, अल्टरनेट होगा तो इस जगह पे होगा, लेकिन जब अल्टरनेट नहीं होगा तो अपोजिट टू पेटल यहाँ पे इस तरह से जब एंथर पाया जाएगा तो इसको हम क्या बोलेंगे, ऑफ डिप्लोस्टेमिनस कंडीशन। इसका एग्जाम्पल क्या है, कैरियोफेलेसी, ठीक है। अब देखिए थोड़ा सा हम लोग चर्चा जो ncert का है उसका भी कर लेते हैं। ncert के में जो इस पार्ट में दिया हुआ है androecium, एक पैराग्राफ में ही पूरी चीज़ों को ख़त्म कर दिया है। तो मैं आपको बता दूं कि इसमें दिया हुआ है कि जो androecium होता है इसको हम Stamens को ही कंबाइनली androecium कहते हैं, ठीक है। और ये बाइलोब्ड होता है, ठीक, जिस पे कि दो चैम्बर होते हैं, जैसा कि आप लोग पहले पढ़ चुके हैं, जिसको हम पॉलन सेक कहते हैं, और इसी में pollen grain बनता है। कभी-कभी पॉलन सेक में जब pollen grain नहीं बनता है तो ऐसे को हम क्या बोलते हैं, स्टेमिनोड कहते हैं, ठीक, यानी कि स्टेराइल एंथर को हम स्टेमिनोड कहते हैं। देखिए कभी-कभी जो ये Stamens होते हैं वो पेटल से अटैच होते हैं, तो ऐसी कंडीशन क्या कहते हैं, एपीपेटलस कंडीशन कहते हैं। जैसा, जैसा कि आपने मासो, मालवेसी, सोलेनेसी, लेविएटी और कंपोजिटी, यानी मालवेसी मतलब चाइना रोज, सोलेनेसी मतलब टमाटर पोटैटो, लेविएटी मतलब तुलसी, और सोलेन कंपोजिटी यानी एस्टेरेसी मतलब सनफ्लावर या टेक्टस इरेक्टस में देखा था, ठीक है। देखिए यहाँ पे एग्जांपल ब्रिंजल दिया हुआ है, ये भी पचास का यानी सोलेनेसी का है। ये ब्रिंजल किसका है, सोलेनेसी का, चोखा फैमिली, याद रखिएगा। टमाटर, आलू, मिर्चा सब सोलेनेसी के हैं, ठीक है। ब्रिंजल भी सोलेनेसी का है। अब एपिफिलस कंडीशन क्या होती है, जब ये पेरियंथ से अटैच हो, Stamens पेरियंथ से अटैच हो। देखिए लिली एग्जाम्पल दिया है, लिलिएसी फैमिली का है, ठीक है, मैंने आपको बताया था। इसी का एलियम सेपा भी है, एलियम सेटाइवम भी है, यानी इसी का अनियन भी है, इसी का गार्लिक भी है, ठीक। अब जैसा कि इसमें दिया है कि क्या होता है कि आ, जो Stamens होते हैं फ्री होते हैं, ठीक है, तो ऐसी कंडीशन को पॉलीएंड्रस कंडीशन कहा जाता है, जैसे आपने पढ़ा यहाँ पे, ठीक है, इसके पहले आपने उसमें देख लिया था, ठीक। फिर एडेल्फस कंडीशन क्या होता है, जब एक ही ग्रुप में पाया जाए, वन बंच, मतलब एक गुच्छे में पाया जाए, तो इसको मोनोडेल्फस कहते हैं। किसमें था ये, चाइना रोज में था, ठीक है, मोनोडेल्फस चाइना रोज में, मालवेसी फैमिली का है, जिसको हम हिबिस्कस रोजा साइनेंसिस भी कहते हैं, ठीक। जब ये दो बंडल में पाया जाए यानी टू बंच में पाया जाए तो इसको हम डाइडेल्फस कहते हैं, जैसे कि पी में नाइन प्लस वन कंडीशन मैंने आपको बताया था फिगर बना के, ठीक है। जब ये कई आ, मतलब एक से दो से अधिक में पाया जाता है तो इसको हम पॉलीडेल्फस कंडीशन कहते हैं, जैसा कि साइट्रस में, ठीक है, रूटेसी फैमिली में, ठीक है। अब एक चीज़ मैंने आपको लीवर मैकेनिज्म बताया था जहाँ पे खूब लंबा हो जाता है उसका कनेक्टिव, ठीक, तो आ, वहाँ पे कनेक्टिव जब लंबा हो जाता है तो उसको हम लीवर मैकेनिज्म वहाँ पे होता है और वो इंटोमोफिलस में हेल्प करता है। अब यहाँ पे देखिए दिया है कि कभी-कभी क्या होता है कि जो कई लेंथ में Stamens पाए जाते हैं, जिसको हेटेरोस्टेमिनस कहते हैं, ठीक है। और मैंने फिर उसके बाद आपको बताया था कि जब दो लेंथ में पाया जाता है तो उसको डाई डायनमस कंडीशन कहा जाता था, डाई डायनमस, डाई डायनेमस, ठीक है। और उसके बाद टेट्रा डायनमस कंडीशन थी जिसमें कि चार जो थे वो छोटे Stamens थे और दो बड़े Stamens थे, जैसा कि मस्टर्ड में होता है। तो ये ncert भी हो गई कवर। तो आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, आपके सजेशन का मोस्ट वेलकम है। आप जो भी सजेस्ट करेंगे, अगर आप कुछ चाहते हो कि इस तरह का वीडियो चाहिए आपको, तो वो नीचे कमेंट में लिखिए। साथ ही साथ अगर आपको नोट्स की पीडीएफ फाइल चाहिए अपने ईमेल पर, तो अपना ईमेल नीचे कमेंट में लिखिए और वहाँ पे लिखिए रिक्वेस्ट फॉर नोट्स, तो आपके पर्सनल ईमेल पर आपको नोट्स भेज दी जाएगी। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर वीडियो नहीं अच्छा लगा तो अनलाइक भी कर सकते हैं, लेकिन एक चीज़ हमें बताइएगा जरूर क्यों नहीं अच्छा लगा। धन्यवाद मित्रों।